दिमाग के बिना पैसा हमेशा खतरनाख होता है यदि आप स्वयम पर विजय प्राप्त नहीं करेंगे तो स्वयम आप पर विजय प्राप्त कर लेगा कोई भी सुझाव योजना या उद्देश्य मन में विचार को बार बार दोहर आकर बैठाया जा सकता है बड़ा वितन और छोटी जिम्मेदारी शायद ही कभी एक साथ पाए जाते हैं अधिकतर महान लोगों ने अपनी सबसे बड़ी सफलता अपनी सबसे बड़ी विफलता के एक कदम आगे से हसिल की है अपने विजन और सपनों को इस तरह संजोए जैसे कि वो आपकी आत्मा के बच्चे हो आपकी उपलब्धियों की मूल योजना जीवन में आपको जो भी अफसर चाहिए वो आपकी कल्पना में प्रतीक्षा करते हैं कल्पना आपके मस्तेश्क की कारेशाला है जो आपके मन की उर्जा को सिद्धी और धन में बदल देती है एडिसन एलेक्ट्रिक बल्ब बनाने में दस हजार बार विफल हुए यदि आप कुछ बार विफल हो जाते हैं तो हिम्मत मत हारिए कोई भी व्यक्ति उस शेत्र में सफलता प्राप्ट नहीं कर सकता जिसे वह पसंद न करता हो अच्छी तरह से जान लिजिए आपको आपके अलावा कोई और सफलता नहीं दिला सकता हर एक काम्याबी और दौलत की शुरुआत एक विचार से होती है डर मन के स्थिती के अलावा और कुछ भी नहीं अपने ध्यान को एक सुद्रुड लक्ष की और लगाईए और महसूस कीजिए कि सारी दुनिया आपके लिए रास्ता दिना शुरू कर देती है आम तौर पर महान उपलब्दिया महान बलिदानों का फल होती है और कभी भी स्वार्थ का परिणाम नहीं होती यह सचमत सत्य है कि आप दूसरों को सफल होने में मदद करके सबसे तेजी और अच्छे से सफल हो सकते है पाने से पहले दीजिए किसी कार्य को खूपसूरती से करने के लिए मनुष्य को उसे स्वयम करना चाहिए हर विपत्ति हर असफलता हर मनोव्यथा अपने साथ उतने ही महान फायदों के बीज लेकर आती है आपका बड़ा अफसर शायद वहीं है जहां आप अभी है धैर्य द्रड़ता और कड़ी महनत सफलता के लिए एक अपाराजित समीकरन का निर्मान करती है जब आपके इच्छाएं मजबूत होंगी तो आपको लगेगा कि आपके अंदर उन्हें पूरा करने की आलोकिक शक्ति आ गई है जिस प्रकार आँखों को देखने के लिए रोश्नी की जरूरत होती है उसी प्रकार हमारे दिमाग को समझने के लिए विचारों की जरूरत होती है जितना सोना धर्ती से निकाला गया है उससे कई जादा लोगों के विचारों से निकाला गया है विचार ही सारे भाग्य का प्रारंबिक बिंदू हैं इंतजार मत करिये सही समय कभी नहीं आता सफलता की सीडियों पे शिखर पर कभी भीड नहीं होती हमारा मस्तिश हमारे अंदर चल रहे विचारों से सम्मोहित हो जाता है और यही सम्मोहन हमारी तरफ शक्तियों, लोगों और परिस्तितियों को हमारे विचारों की शक्ति के हिसाब से आकरशित करता है यदि आप अपनी सम्रधी की कल्पना नहीं कर सकते हैं तो आप उसे अपने बैंक खातों में कभी नहीं देख पाएंगे इंसान तब तक नहीं हारता है जब तक कि वो अपने दिमाग में हार न मान ले हम अगर किसी चीज की कल्प ना कर सकते हैं तो उसे साकार भी कर सकते हैं